होमियोपैथी एक सुरक्षित उप्चार संथ मोनूरा महाराज श्री अमरापुर स्थान जैपुर में होमियोपैथिक चिकित्सा पध्धती से हुए 130 लोग लाभान दुद। होमियोपैथिक चिकित्सा क्यांप लगाया गया जैपुर। आस्था के केंद्र पावन। तीर्थ श्री अमरापुर स्थान जैपुर में आज शनिवार के दिन मंदिर परिसर में होमियोपैथिक चिकित्सा एवं परामर्ष शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में लगभग 130 लोगों को ना, कान, गला, एलर्जी, वचा, रोग, जोडों का। दर्ग, पेट के रोग, पत्री आदी के रोगों की परामर्ष प्रधान कर निशुल्प दवा वित्रित की गई। शिविर का आरंब प्राता काल 8 बज कर 30 मिनट बजे श्री अमरापुर स्थान जैपुर के व्यवस्थापक संथ मोलूरा महाराज द्वारा दीप प्रजवलित कर किया गया। श्री अमरापुर स्थान एवं डॉक्तर मदन प्रताप खुटेटा होमियोपैथिक मेडिकल कॉलिज के तत्वाधान द्वारा आयोजित शिविर में डॉक्तर एसेस। बिड़वाल करके सानिध्य में आये डॉक्तर द्वारा लगभक सैकरों लोगों को विभीन प्रकार के रोगों का परामर्श देकर ने शुन्क दवा उपलप्त कराई गई। डॉक्तर द्वारा बताया गया कि जहां आजकल अंग्रेजी दवाईया का चलन अत्यदिक हो गया है और जिनकी उप्योग से अन्य कोई गंभीर समस्या होने का खत्रा बना रहता है उस दौर में होमियोपैथिक चिकित्सा एक सुरक्षित उपचार है। होमियोपैथिक चिकित्सा द्वारा रोग को जड़ से नश्ट किया जा सकता है और इसकी दवा एवं परामर्ष का खड़ बहुत काम आता है और इसकी दवा के सेवन से शरीर में अन्य कोई दुश्प्रभाव होने का खत्रा नहीं रहता है। संत मोनु राम महाराज ने बताया कि माह के प्रत्यक वितिय एवं चतुर शनिवार को कैम का आयोजन किया जा रहा है जिसमें काफी लोग लाभान्वित हुए हैं डॉक्टर विल जैन, मृत्युन जै राजकुमार, परिधी जैन, अनुष्का पाराशर, कशिश माथुर, र स्वामी सेवाएं दी गई, स्वामी मनोहर लाल महाराज, संत मोनुरा महाराज, संत लालचन द्वारा सभी आये हुए डॉक्टर का पखर प्रसाद देखकर आभार व्यक्त किया गया, संतों के संग होली खेलो, सोमवार 25 मार्ज श्री अमरापुर दरबार, में डुलंडी, ह पर फूनों की होली महुद सब सुबह 7 से 11 बजे तक भक्ती भाव से मनाया जाएगा